हाय एवरीवन, तो आज मैं आप लोगों के लिए सबका फेवरेट जोधपुर का फेमस मिर्ची वड़ा की recipe लेकर आई हूँ। एकदम फेमस recipe है और एकदम बनाने का तरीका बिल्कुल डिफरेंट है, टेस्ट भी एकदम डिफरेंट होता है। साथ ही मैं एक सीक्रेट मसाला शेयर करूंगी जिसके बिना इसका स्वाद कभी भी आ ही नहीं पाएगा, चाहे आप कितनी भी कोशिश कर लें। तो चलिए वीडियो को यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम लोगों ने ले लिया एक पैन। पैन में हम डालेंगे लगभग दो बड़े चम्मच जितना साबुत धनिया, एक चम्मच जितना हम डालेंगे सौंफ। और ये जो प्रोपोर्शंस आपको मैं बता रही हूँ इसका आपको ध्यान रखना है, इससे कम ज़्यादा आपको नहीं करना है, तभी आपका फ्लेवर एकदम बढ़िया आएगा। साथ ही में डाल दी है तीन लाल मिर्च, छोटे वाले साइज़ की है, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं डालनी है। तीनों ही चीज़ों को हमें लो फ्लेम पर अच्छे से भूनना होगा ताकि इसमें से बढ़िया सा फ्लेवर आए और अच्छी सी खुशबू आने लगे। यहाँ पर देखिए कलर थोड़ा चेंज हो गया है और हल्की सी खुशबू भी आ रही है। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और पूरे मसाले को अच्छे से ठंडा होने देंगे। अब यहाँ पर हमने एक बोल लिया है, बोल में लेंगे एक कप बेसन, साथ ही में डाल देंगे थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और इसमें अच्छा सा कलर देने के लिए इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। ये ऑप्शनल है, सिर्फ कलर देने के लिए है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसका हमें बैटर बनाना है। जैसे हम नॉर्मल पकोड़े का बनाते हैं, सिर्फ सेम बिल्कुल वैसा ही बैटर बना करके तैयार करना है। लेकिन कुछ ट्विस्ट होते हैं, कुछ टेक्निक्स होती है जिनकी वजह से हमारा मिर्ची वड़ा बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होता है। लेकिन जब हम घर पे बनाते हैं मिर्ची अलग हो जाती है, वड़ा अलग हो जाता है, आलू अलग निकल जाता है। ऐसा नहीं होगा अगर आप पूरे वीडियो को ज़रूर देखेंगे। थोड़ा सा हींग का पाउडर डाला है और अब हमें इसको फेंटना होगा बेसन को लगभग चार से पाँच मिनट के लिए, जिससे कि बढ़िया सा फूल जाएगा और फ्लफी सा हमारा बेसन हो जाएगा। अब यहाँ पर जो हमारा मसाला है वो ठंडा हो चुका है। अब हम इसको एक ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और इसको एकदम दरदरा सा पीसकर तैयार करना है, एकदम फाइन पाउडर हमें नहीं बनाना है। तो यहाँ पर हम एकदम दरदरा सा हमने इसको पीस लिया है, इसको एक साइड में रख देंगे। और यहाँ पर हमने तीन उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को हम हाथों से इस तरह से मैश करके अपने साथ लेंगे। और ये जो मसाला मैंने आपको बताया है, जिसको अभी अपनी दरदरा पीसा है, ये एकदम सीक्रेट मसाला है और इसके बिना जोधपुरी जो मिर्ची वड़ा है उसका टेस्ट आ ही नहीं सकता। आप चाहे कितनी भी कोशिश कर लेना, जब तक आप ये मसाला ऐड नहीं करेंगे तब तक इसका फ्लेवर वो नहीं आएगा। तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो पूरा मसाला जो हमने पीसा था वो इसमें ऐड कर दिया है। साथ ही में डाल दिया है स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा डाल देंगे जीरा पाउडर और अमचूर पाउडर डालना इसमें बहुत ज़रूरी है। जोधपुर में क्या होता है कि मीठे वाले आलू मिलते हैं तो वहाँ अमचूर पाउडर बहुत ज़्यादा मात्रा में यूज़ किया जाता है। तो हमने यहाँ पर एक छोटा चम्मच अमचूर पाउडर का इस्तेमाल किया है। साथ ही में इसमें एक सीक्रेट चीज़ डाली है, वो है बेकिंग सोडा। जी हाँ, खाने वाला सोडा। हमें यहाँ पर बेसन में खाने वाला सोडा ऐड नहीं करना है, हमें स्टफिंग में यूज़ करना है। इससे क्या होता है, जो हमारी मिर्ची होती है वो अंदर से भी सिक कर तैयार होती है और अच्छे से बिल्कुल कच्ची नहीं रहती, जिससे कि बेसन की परत भी उस पर लगी रहती है। साथ में एक और सीक्रेट है, वो मैं आपके साथ में आगे शेयर करूंगी।
अब यहाँ पर हमने अपनी मिर्च ले ली है पकोड़े बनाने के लिए। हमारे यहाँ इस सीज़न में यही वाली मिर्च मिलती है। अगर आपको इससे मोटी वाली मिल जाती है तो वो वाली इस्तेमाल कर लीजिएगा। हमारे यहाँ थोड़ी कम मोटी और थोड़ी लंबी वाली मिलती है तो मैंने ये यूज़ कर ली है। धोकर अच्छे से पोंछ लीजिए, बीच में इस तरीके से चीरा लगा करके अंदर का जो भी इसमें बीज है, मसाला है, वो सारा निकाल देना है, नहीं तो फिर आलू भरने के लिए जगह नहीं बचेगी। तो आप नाइफ़ की वजह बजाय आप इस तरह से फिंगर से निकालने की कोशिश कीजिए, जिस तरह से मैं निकाल रही हूँ ना, इस तरीके से अगर आप निकालेंगे तो बीज निकालना बहुत ही आसान हो जाता है और इसको एकदम से क्लीन भी कर लेंगे हम लोग, बिल्कुल आसानी से हो जाएगा। लेकिन ध्यान से कीजिएगा क्योंकि जो मिर्च होती है थोड़ी चिरपरी होंगी तो आपके हाथों में जलन हो सकती है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये देखिए बहुत ही आसानी से पूरा जो बीज था वो निकाल लिया है हमने। तो आप इसी तरीके से फिंगर की सहायता से निकालिएगा, पहले हल्का सा कट लगाइए और फिंगर से निकालिएगा, बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। अब यहाँ पर हमने पूरा मसाला अच्छे से निकाल दिया सभी मिर्च में से। अब हम लोग एक मिर्च उठाएंगे, अपने आलू की स्टफिंग लेंगे और स्टफिंग को बिल्कुल इसमें अंदर तक हमें स्टफ करना है। अब आपको ध्यान रखना है कि जो आलू की स्टफिंग है उसको आपको अच्छे से फिल करना है, नहीं तो जब हम इसको बाइट करेंगे ना तो बेसन का टेस्ट आएगा, मिर्च का टेस्ट आएगा, लेकिन आलू का नहीं आएगा, क्योंकि आपको पता है आलू के ऊपर मिर्च की कोटिंग है, फिर उसके ऊपर बेसन की भी कोटिंग होगी। तो आलू आपको अच्छे से दबा दबा कर स्टफ करना है, पूरा मिर्च को अच्छे से फिल कर देना है। आप देख रहे हैं मैं किस तरीके से इसको प्रेस करते हुए अंदर तक फिल कर रही हूँ, जैसे कि हमारे जो मिर्च है वो उसकी विड्थ भी बढ़ती जा रही है। इस तरीके से आपको भी स्टफ करना है आलू को अच्छे से प्रेस करते हुए, बिल्कुल भी कंजूसी नहीं हो, नहीं तो फिर वो वाला टेस्ट नहीं आएगा, फिर आपको लगेगा कि जोधपुर वाला टेस्ट तो आया ही नहीं इसमें। तो ये देखिए मिर्च हमने स्टफ करके तैयार कर ली है। ऐसे ही सेम तरीके से हम बाकी की मिर्च को भी स्टफ करके तैयार कर लेंगे। पहले आपको बस ध्यान रखना है कि मिर्ची वड़े की जो मैं recipe आपको बता रही हूँ एकदम सीक्रेट recipe है, तो एक बार आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अब यहाँ पर हम अपनी मिर्ची वड़े की एक मिर्ची को उठाएंगे। बेसन जो हमने सेट करने के लिए रखा था ना, वो अच्छे से फ्लफी हो गया है। बेसन के अंदर डिप करेंगे और इसको अच्छे से लपेट लेंगे बेसन में। ये देखिए इस तरीके से कोट किया। अब इसको ऊपर उठाएंगे, जो एक्स्ट्रा बेसन निकल रहा है ना उसको निकल जाने देंगे, जिससे कि वो बेसन ऑयल में जाकर नहीं गिरेगा। ऑयल हमने गर्म होने के लिए रख दिया था, ऑयल में हम अपने पकौड़ों को डालते जाएंगे। अब आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है, एक सीक्रेट है कि आपको यहाँ पर जो मिर्च को तलना है वो आपको लो मीडियम फ्लेम पर तलना है, हाई फ्लेम आपको नहीं रखनी है, क्योंकि जो मिर्च हमने यूज़ की है वो कच्ची है। अगर मिर्च कच्ची रह जाती है पकौड़ा तलने के बाद में तो क्या होता है, जब हम उसको खाते हैं तो बेसन अलग निकल जाता है, कोटिंग अलग निकल जाएगी और आपके जो पकौड़ा है वो अलग निकल जाएगा, यानी कि मिर्ची अलग निकल जाएगी, कोटिंग अलग निकल जाएगी और फिर खाने का टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आ पाएगा। तो आपको मिर्च को बहुत ही अच्छे से पकने देना है, उसके बाद में ही आपको पकौड़े को निकालना होगा। तो इस चीज़ के लिए आपको ध्यान रखना है कि लो मीडियम फ्लेम पर पहले इसको पकने दें और आपको इसको हाफ ही डन करना है, पूरी तरह से डन नहीं करना है। जो लोग हलवाई लोग बनाते हैं, स्ट्रीट फूड हमें मिलता है, वही वाला मैं आपको सारे सीक्रेट्स इस वीडियो में बता रही हूँ।
अब यहाँ पर जो हमारे मिर्ची वड़े हैं वो हाफ डन हो चुके हैं, पूरी तरह से डार्क कलर इस पर नहीं आया है, लाइट गोल्डन कलर है। इसी स्टेज पर हमें इसको निकाल देना है और सारे पकौड़े निकाल करके हमें इसी तरीके से ठंडे होने के लिए छोड़ देना है। अगर आपके घर पे कोई गेस्ट आ रहा है तो आप सेकंड फ्राई करके तब दे दीजिए, और अगर कोई गेस्ट नहीं आ रहा है तब भी आपको ऐसे ही फ्राई करना है। पहले सारे पकौड़े फ्राई करके रख लीजिए और फिर आप इनको ठंडा करके दोबारा से फ्राई कीजिएगा। आप बहुत डिफरेंस होता है इस चीज़ में, छोटी छोटी चीज़ों का बहुत फ़र्क पड़ता है। अब हमने ऑयल को फिर से गर्म होने के लिए रख दिया था, ऑयल अच्छा गर्म है इस बार, और अब अपने पकौड़ों को हम इसमें फिर से फ्राई होने के लिए डाल देंगे। अब हमें हाई फ्लेम पर इनको अच्छे से फ्राई करना है जब तक अच्छा गोल्डन कलर इस पर नहीं आ जाता है। आपने देखा होगा जब भी हम पकौड़े खाने बाहर जाते हैं तो वो लोग पहले से फ्राई करके रखते हैं और बाद में जब हम उनसे लेते हैं तो वो दोबारा से फ्राई करके देते हैं। ऐसे करने से पकौड़े बहुत crispy बनते हैं और अंदर की जो कोटिंग होती है बहुत ही बढ़िया से सिक करके तैयार होती है। तो ये हमारे वड़े बन करके तैयार हो गए हैं। तो सारे वड़े हम इस तरह से फ्राई करके निकाल लेंगे और ये बहुत ही tasty, बहुत ही crispy बाहर से, और जो अंदर की आप देखेंगे जो इस बार हमने मिर्च बनाई है वो बहुत ही अच्छे से सिक चुकी है, अच्छे से पक जाएगी मिर्च तो भी तो ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा। तो यहाँ देखिए हमारी मिर्ची वड़े बन करके तैयार हो गए हैं। एक मिर्ची वड़ा मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए हमने कट किया और आपने देखा कि बिल्कुल भी बेसन की कोटिंग अलग नहीं हुई है मिर्च से, उसके साथ ही है, और आपके एक एक पकौड़े की कोटिंग इसी तरह से बनी रहेगी। और आप अंदर से स्टफिंग भी देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया से सिक चुकी है, मिर्च भी अच्छे से पक चुकी है। तो आपको भी अब की बार जब मिर्ची वड़ा बनाना है तो इसी तरीके से बनाना है ताकि एकदम परफेक्ट जोधपुर वाला टेस्ट आएगा। और जो मैंने सीक्रेट मसाला आपके साथ में शेयर किया है वो मसाला भी आप ज़रूर ऐड कीजिएगा, इसके बिना आपका बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आएगा। और अमचूर पाउडर साथ में वो ज़रूर ऐड कीजिएगा। तो ये सारे सीक्रेट्स हैं जोधपुरी मिर्ची वड़ा बनाने के लिए जो कि वो लोग यूज़ करते हैं, इसीलिए उनके पकौड़े इतने बढ़िया बन करके तैयार होते हैं। और जब हम घर पे बनाते हैं तो उसकी कोटिंग ही निकल जाती है। तो इस बार आप इस तरीके से पकौड़े ज़रूर बनाइएगा दोस्तों। और आपको आज की recipe कैसी लगी मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। फिर से मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, अपने आसपास साफ सफाई रखिएगा। कोविड फिर से फैल रहा है तो मास्क जरूर लगाइएगा, कोविड गाइडलाइंस का पालन जरूर कीजिएगा। चलिए बाय, thank you.
होंगे तो आज हम लोग बनाने वाले हैं मसाला मैजिक, जो कि हर सब्जी में जगाता है स्वाद का जादू, वो भी सिर्फ दो मिनट में। चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले हम लोग एक पैन में तीन चम्मच जितना साबुत धनिया डालेंगे और इसके साथ में ही एक बड़ा चम्मच जितना सौंफ डाल रहे हैं। आप सौंफ का पाउडर भी ले सकते हैं। एक बड़ा चम्मच जीरा और बीस से पच्चीस लगभग हमने काली मिर्च ले ली है साबुत वाली। चार हमने ड्राई रेड चिली ली है, जो सूखी वाली लाल मिर्च होती है ना, बस वही वाली ली है। और यहाँ पर हमने छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का ले लिया है और जो जायफल होता है ना उसको हमने हाफ बीच में से कट करके उसको ले लिया है। और उसी के साथ में ही हमने चार छोटी इलायची, जो ग्रीन वाली इलायची होती है ना, जो चाय में हम डालते हैं, बस वही वाली इलायची हमने चार इसके पीस लिए हैं। और इसी के साथ में ही चार से पाँच हमने लौंग ले ली है और चौथाई छोटा चम्मच हमने मेथी दाना लिया है।
आप जो भी मसाले हम मैं आपको बता रही हूँ सेम इसी क्वांटिटी में लीजिएगा तो आपके जो मसाला है वो बहुत ही tasty बनेगा। अब हम इसको लगभग दो मिनट के लिए ड्राई रोस्ट करेंगे। हल्का सा ही भूनना है, सिर्फ इसका हमें मॉइस्चर निकालना है। यहाँ पर हमें इसको बिल्कुल भी कलर चेंज नहीं करना है इसका। तो बस हल्का सा दो मिनट के लिए इसको भून लेते हैं और उसके बाद में अब हम इसको पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। अब हम इसको ग्राइंड करेंगे। तो ग्राइंड करते टाइम हमें इसमें और भी मसाले ऐड करने होंगे। तो पहले हम इस मसाले को ऐड कर देते हैं ग्राइंडर में और उसी के साथ में हम और भी मसाले ऐड करने वाले हैं। तो यहाँ पर एक चम्मच हमने कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर यूज़ किया है, क्योंकि सूखी लाल मिर्च तो हमने पहले ही ऐड कर दी थी ना। और अब थोड़ा सा इसमें नमक ऐड कर देंगे। इसी के साथ में ही थोड़ी सी हल्दी पाउडर इसमें ऐड कर दिया, लगभग आधा चम्मच जितना। और उसी के साथ में हम इसमें थोड़ी सी शुगर भी ऐड कर रहे हैं, तो एक बड़ा चम्मच जितनी हमने चीनी इसमें ऐड कर दी है। अब इसी के साथ में हम इसमें और भी मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने अमचूर पाउडर भी ऐड कर दिया है, लगभग एक बड़े चम्मच जितना। और एक बड़े चम्मच जितना ही हमने यहाँ पर अनियन पाउडर, जो प्याज का पाउडर होता है ना, वो यूज़ किया है। तो ये सारे मसाले मैंने घर पर ही बनाए हैं, आप चाहें तो मैं इसका वीडियो शेयर कर दूंगी आपके साथ। यहाँ पर हमने लहसुन का पाउडर भी यूज़ किया है, आधा बड़ा चम्मच जितना। और इतनी ही क्वांटिटी में हमने सौंठ का पाउडर, जो ड्राई जिंजर पाउडर होता है ना, जो सौंठ हम बोलते हैं, वो यहाँ पर यूज़ किया है। अब इसी के साथ में हमने इसमें ऐड करने हैं एक बड़ा चम्मच जितना कॉर्नफ्लावर या फिर अरारोट। इससे क्या होगा, हमारा जो मसाला है उसमें मॉइस्चर नहीं जाएगा। अब हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए हमने सभी चीज़ों को एकदम बारीक फाइन पीस का तैयार कर लिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एकदम मार्केट जैसा ही इसका कलर आया और ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत तो है ही, साथ में बहुत tasty भी होता है। आप किसी भी सब्जी में इसको डालिए, मैगी में भी इवन आप इसको डाल सकते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा tasty लगेगा। तो आपको ये मसाला कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। Bye bye.